Hello students, हमारे CBSE Time Saver Course में आप लोगों का स्वागत है और मैंने पुल मित्तल आप लोगों का इंडिया के नमबर वन ओनलाइन प्लाटफॉर्म E2's Education के साथ में आप लोगों का स्वागत करता हूँ जो हमारा CBSE Time Saver Course है इस वाले कोर्स की खास बात यही है कि आप लोगों का टाइम जोए वो बहुत सारा बचने वाला है मतलब आप लोग जो जिस तरह से किताब इस समय पढ़ते हैं और जो सबसे important किताब है NCRT उसके एक छोटा सा आप लोगों का जिस्ट के form में आप लोगों को सारी सारी चीज़े बता दी जाएंगी पुराने questions जो आप लोगों से पूछे गए हैं उनको आपको अलग से discuss करवा दिया जाएगा और पूरा का पूरा जो chapter है वो आप लोगों का पढ़के आप लोगों को बताया जाएगा किस किस तरह से क्या-क्या concepts आप लोगों से पूछे जाते हैं कौन सा part important है कहां से क्या-क्या questions बन सकते हैं वो हम लोग यहां पर अभी check कर रहे होंगे ठीक है तो आईए देखते हैं electric charges and fields और इसके बारे में अब चर्चा जो है वो शुरू करते हैं तो देखो शुरू में कुछ introduction है जिसमें बटा चार्ज के बारे में हम लोगों को कहानी जो है वो बताई गई है इसके कारण ही electricity के बारे में दुनिया में चर्चा जो है वो शुरू हुई इन्हीं सब चीजों को पहले ऐसा मानते थे कि कोई हैवान विवान होता है कोई भगवान होता है इस तरह से लड़ाई जगडा करते रहते बाद में पता लगा कि यह एक ऐसा phenomenon है जो कि अपन लोग इनसान लोग भी करवा सकते हैं ठीक है तो यह सब चीजे जो है यहां पर आपको बताई गई इंट्रोडक्शन के पार्ट के अंदर ठीक है सारा का सारा जो खेल है सारी की सारी जो कहानी है वो आप लोगों को यहां पर जो सुनाई गई है वो किसकी सुनाई गई है चार्ज के बारे में सारी सारी चर्चा जो है वह असली में की गई है जब भी हम लोग बिटा चार्जेस के बारे में बात करते हैं तो चार्जेस की खास बात क्या होती है कि चार्ज जो है अगर मैं उसके बारे में आपको प्रापर्टीस के बारे में बताऊं तो चारज जो है उसको अपने होग ऽी तर दुसरी बात चारज जो है उसका तो ईह तो यह दो फुम लोग b? avatar नेगिटिव होगा यह हम लोग बहुत अच्चे से जानता हैं कि Pozitive positive negative तो पास में हमेशा क्या करते हैं उटा ईकरते हैं और वहीं बात करें positive negative के combination कि तो यहां पर हमेशा क्या होता है बच्चों a James तौह होता है तो इसके बात की जाती है तो हम लोग चार्जेज के लिए ऐसा बोलता है कि यह कुछ नहीं होता असली में इस ऐधर excess of electrons या फिर deficiency of electrons या तो इसमें excess of electron होता है या फिर electrons की क्या होती है बच्छों deficiency होती है या तो किसी बॉड़ी पर इलेक्ट्रॉन जादा होंगे जब किसी बॉड़ी के ऊपर इक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तो हम उसको क्या बोलता है नेगेटिवली चार्ज है ठीक है हम उसको नेगेटिवली चार्ज बॉड़ी जो है वो बोल देते है ठीक है और अगर किसी बॉड़ी पर डेफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो हम उसे पॉड़ी चार्ज बॉड़ी जो है वो सीधे-सीधे बोल देता है ठीक है अब क्वांटाइजेशन की जहां पर बात आती है तो हम लोग यह मानके चलता है कि जो मिनीमम पॉसिबल चार्ज होता है जो आपका मिनीमम पॉसि जो कहानी है वो बोलते हैं और बोलते हैं कि क्यों की जो वैल्यू है वो प्लस माइनस एनी के बराबर होती है और यह वह आपके इलेक्ट्रॉन का चार्ज जिसकी वैल्यू हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं तो एन जो हमेशा कोई इंटीजर होगा एंज्वाइट कैन इस तरह का नंबर जो है वह एक्जिस्ट नहीं कर सकता है यह बात ध्यान रखना ऑल्दो इसमें इसमें आपको क्वार्क के बारे में भी बताया गया है कि क्वार्क भी होते हैं पर हम उसको कंसिडर करके नहीं कर चलते हम लोग तो एक आईडियल केस लेकर चलते हैं कि जो स सबसे चोटा चार्ज दुनिया में मौझूद है वह प्लस ए है यानि इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है वही है ठीक है तो यहां पर इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में बताया गया गया करीब-करीब 620 में इसके बारे में जो है बता हो चर्चा कर ली गई थी त्हेल्स आफ लोग जो चार्ज है उसको एक बॉड़ी से दूसरे बॉड़ी के अंदर ट्रांसफर वगेरा जो है वो कर सकते हैं ठीक है तो क्या अब्जर्म किया गया था यह मैं आपको बता देता हूं कि भाई जो हमारी अगर दो ग्लास रोड्स को लेते हैं और उनको भूल या सिल्क से ह कि भी आपस में रिपैल कर रही थी लोसरोल के पास ब्यूद onc decided ideal चार्जेश और जो बात की बात कर रहे हैं तुछांपल लग जिसके अंदर हम लोग देख सकते हैं ध्यान रकिये जब glass rod और wool को पास लेकर गए तो उन दोनों में attraction वह मतलब दोनों में opposite nature of charges है तो ध्यान रखना glass और wool को जब हम लोग पास लेकर गए तो हम लोगोंने क्या देखा बिटा? attraction देखा जबकि glass glass and wool wool जब हम लोग खेल रहे थे तो हमने क्या देखा बिटा? repulsion वाला जो case है उसको देखा था ठीक है? यह बात ध्यान रखना इसी तरह इसका खेल जब हम लोग plastic rods के साथ खेलता है बिटा फर, plastic rod और फर के साथ में तो हम लोग repulsion वाला जो case है बट्टों वो देख रहे थे समझ गया है? कौन सा case देख रहे थे repulsion का जो होता भी है plastic plastic लाओ के पास में तो repel करेगा, फरफर लाओ के पास में तो repel करेगा, दोनों को लेकर आओगे आपस में एक दूसरे के पास तो attract करेगा ठीक है? तो यह एक example है जो आप लोगों से directly पूछ लिया जाता है बच्चों और आप लोगों को कोई दिक्कत उसके अंदर नहीं आती है, ठीक है? तो यह सब बटा, transfer of electrons और transfer of, जो आपका एक body से दूसरी body में है, charges का transfer, यानि transfer of electrons की जो कहानिया बटा, उसी कहानी को आप लोगों को समझाया गया है, बहुत बड़ी-बड़ी कहानिया लिखके ये बात आपको पता होनी चाहिए ये जो सब facts हैं, हमेशा ये बात ध्यान रखना, कि कोई भी body है, उसके पास में अगर negative charges वाएं, वो मौझूद है और इससे आप लोगोंने neutral body को आड़ा दिया तो in that case क्या होगा, चार्ज का जो flow है, वो यहां पर बन जाएगा है ना, और charges कब तक flow करते हैं, real में charges का flow तब तक रहता है, जब तक जो potential है वो body इसका same नहीं हो जाता अगर यहां पर मानलो, same shape की body body है, तो equal charges जो है, वो दोनों के ऊपर आ जाते हैं, और हमें कोई दिक्कत नहीं आती है, चीक है, तो जो transfer of electrons हो रहा है, उसके कारण एक और चीज़ होती है, जो आपका mass होता है, negatively charged body का वो हमेशा जादा होता है, किस से बच्चों? positively charged body से ये बात भी ध्यान रख रहा है, ठीक है, जो आपका negatively charged body का mass है, वो हमेशा जादा होगा किस से बच्चों? एक positively charged body से, please remember this thing, ये बात जाननी बहुत जरूरी है, क्यों क्योंकि electrons transfer हो गए, negatively charged body के पास में, electrons जादा है positively charged body के पास में, electrons कम है, उससे transfer होकर दूसरे के पास में चले गए, तो आप लोग समच सकते है कि electrons का mass जो है, वो add up हो गया और इसलिए जो बटा, mass होता है, वो कम और जादा का case जो है, वो बना देता है यहापर, ठीक है मेरे बच्चों? है ना? ध्यान लीजिए. तो charges acquired after rubbing are lost when the charged bodies are brought in contact. ठीक है? अगर हम लोगों ने बटा, charges जो rub करके acquire किये थे, वो सब loss हो जाता है, जब charge bodies गो हम contact मिलाता है. अब इससे हम लोग क्या conclude कर सकते हैं? यह अपने को यह बताता है कि unlike charges acquired by the objects, neutralize और nullify each other's effect. obviously, एक के पास अगर positive है, एक के पास अगर negative है, तो आपस में nullify एक दूसरे के effect को कर देंगे, क्योंकि बटा, number जोडते हैं positive negative, plus two, minus two को जोडते हैं, तो 0 आ जाते हैं. इसलिए इन charges का नाम जो है, वो क्या रख दिया, बटा positive और negative रख दिया. समझ गया है? clarity है ना इस चीज़ पर, ठीक है? चल, अब ये convention बन गया बिटा, ये बात ध्यान रखना, by convention, charge on glass rod, और cat for is called positive. glass rod या फिर cat के फर के उपर जो charge था, उसको positive बोला, ठीक है? और जो plastic की rod के उपर या silk के उपर था, उसको negative बोला, बस, ये convention था, ठीक है? तो जब भी तुम से कोई बोले, कि silky rod पे charge कैसा है, मतलब silky के कपड़े के उपर charge कैसा है, तो ध्यान रखना negative charge है, तो silky rod से हम लोग charge का जो transfer है, वो कर सकता है, silky rod कैसी charge होती है, negatively charge होती है, बात खतम, ऐसे प्लास्टिक की rod positively charge होती है, आप लोग देख सकते हैं, मतलब silky rod क्या बोल रहा हूँ मैं, silky का जो कपड़ा है, वो हमेशा क्या होता है, negatively charge होता है, प्लास्टिक की rod भी negatively charge होती है, वहीं बच्चों हमारी जो glass rod या फिर जो बिल्ली की जो skin होती है, बिल्ली का फर होता है, वो हमेशा positively charge रहे गए, इस चीज़ को याद आगे, ठीक है, यह concept आप लोगों को यहाँ पर बताया गया है, तो please remember, क्या चीज़ बटा, glass rod positively charge, ठीक है, और प्लास्टिक की जो rod थी बटा, यह आप लोगों की कैसी चार्ज थी, negatively charged, इसके साथ ही प्लास्टिक की rod के साथ में और क्या लिया था बटा, silk का कपड़ा, ठीक है, तो silk cloth, और इसके अंदर क्या था बटा, इसके अंदर था बिल्ली का फर, cats पर, बात समझ में आ गई, है ना, तो यह दोनो positively charge, यह दोनो negatively charge, और राइट, चलो, तो देखो, यह कहानी तो होई गई अपनी, किस तरह से cat की फर, के ऊपर क्या आता है और plastic rod पर क्या आता है, silk कपड़े पर क्या आता है, ग्लास rod पर क्या आता है, उसके बाद में आती है, आपके कहानी किस की बटा, पत्तियों से अब सोने की पत्ती जितना फैलेंगी उतना ही जादा मैगनिटूड आप लोगों ने दिया होगा इस से अपने को यह वाली चीज़ वह पता लगती है तो इनका जो डाइवरजेंस का जो मतलब जितना जादा डाइवरजेंस है उतना अच्छा चार्ज वह हुई है आप इसको घर पर भी बना सकते हैं पर उसका कोई काम आपके लिए नहीं है अभी तो अपन लोग टाइम सेव कर रहे हैं ठीक है भाई साब यह यहां पर दिया गया ध्यान रखना अगर इस तरह से मेरे पास में जो इसकी लीव्ज है वो बिटा खुली वही है एक यह दे रखे हैं हमें leaves of gold leaf electroscope ठीक है बच्चों और आप से पूचू मैं किसके अंदर ज्यादा चार्ज होगा तो यह एंगल बढ़ा है ना भाई साब यह मानले थीटा बने और यह मानले क्या है थीटा टू जैसा कि आप साफ साफ देख रहे हो थीटा बन इस ग्रेटर देन और Q2 यहां जो आपको Q1 जो आपने दिया होगा ना मैटल की रॉड से Q1 चार्ज जो यहां पहुंचा होगा वो और यहां कितना चार्ज पहुंचा होगा विटा Q2 तो जो Q1 चार्ज है वो बढ़ा होगा किस से Q2 सो यह हम लोगों को gold leaf electroscope के थूख सीखने को मिलता है ठीक है यह बात सब लोग घ्यान रखेंगा है ना भाई सब तो देख लो आगया बात की गई है किसकी बीटा conductors और इंसुलेटर्स की आपकी NCRT का ही syllabus जो है वही अपन को देखना है और उसमें cut portion को नहीं देखना है यह सब अपने syllabus में है तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है ठीक है तो जब हम बीटा conductors और इंसुलेटर्स के बारे में बात करते हैं तो conductors की खास बात क्या होती है वह अपन आगे जाके पढ़त हैं बहुत अच्छे से conductors के बारे में सारी कहानी जो है वह आपके syllabus में है अब करते हैं इनके पास फ्री इलेक्टरॉन्स होते हैं घूमने पिरने को इनके पास में नहीं होते हैं ठीक है यह कहानी जो है वह आप लोगों को समझाई हुई है तो conductors के लिए हम लोग क्या बोल सकता है कि भी हमारे metals metals होता है यह सब conductors होता है ठीक है और हमारे insulators की अगर मैं बात करों तो आपके plastic plastic जो है यह सब आपके insulators वगरा के अंदर entry जो है वो मार जाता है इसी तरह से मैं अगर बात करूं मतलब वुड वगरा देख लो तो वह भी आपकी insulator हो जाती है तो प्ला दुनिया में जिसे Upना वोलत सेमी कंडूक्टर में सेमी कंडूक्टर बात होथी है कि अंके पास में दो होते नहीं है परिनन को क्या गरम का न तो इनके अंदर इलेक्ट्रों और सुہ जनरेट हो जाते हैं जिनके कारण हमें और उस वाले चैप्टर के अंदर इसके बारे में सारी की सारी जो चर्चा है वो आपन लोग आराम से कर सकता है कोई दिक्कत नहीं है इस चैप्टर में सारी जो कहानी अभी अपने को पढ़नी है वो कंडुक्टर किया ठीक है बच्छों चाल तो सम्सब्सेंसेज रेडिली अलाओ पैसेज ऑफ इलेक्टर सटी है ना जबकि कुछ नहीं कर पाते तो यहीं वाला डिफरेंस है बटा कंडुक्टर और इंसुलेट और यह बताया गया है जब एक चार्ज बॉड़ी को हम लोग अर्थ के साथ में कॉंटेक्ट में लेकर आते हैं तो जितना भी एक्सेस चार्ज होता है बॉड़ी का वो डिसापियर हो जाता है और यहीं कारण है हमारे घर के अंदर जितने भी इंसुमेंट्स होता है उनकी जिए अपन लोग अर्थिंग वगएरा करके रखते है चीक है दिस प्रॉसस्फ औफ श केर रेग दे ऐसे स mówiर्थ हुँ नहीं होता है कि इस तरह के इस बहुत आपने को प्रॉपर नहीं मिली आम अपने छोटे से ज्यादा सप्लाइए खीश ली तो जलने के बहुत चांसे तो यह जो मोटा वाला पार्ट आप लोग देखते हो ना यही विटा अर्थिंग के लिए इन से एक वह आपका लाइव रोता है और एक बच्चों वो न्यूटरल वायर होता है उन्यूटरल correct यह जो आपका रेड कलरता है लग माइयर जो है वो black या फिर green होता है और वहीं जो neutral आता है ये neutral जो है ये आपका yellow भी हो सकता है किसी-किसी company में बटा ये blue भी आता है और आजकल तो रंग भी रंग ये सतरंगी भी आ सकता है कोई बड़ी बात नहीं है ठीक है यही वाली बात यहां पर समझाई गई है जार्जिंग है इसके अंदर अपने को किसी भी चीज़ को चूना नहीं होता है दूर-दूर से ही सारा का सारा जो खेल है वो हम लोग खेलता है ठीक है तो इंडक्शन के अंदर क्या हुआ देख डाइग्राम जो है वो बने हुए नहीं के थ्रू में आप लोगो सारी की सारी चीज़ें वो समझाने वाला हूं जैसे दो बॉडिस थी अपने पास में पड़ी हुए थी इन दो बॉडिस के पास में मैं ने क्या किया बिटा मैं एक पॉजिव ली चार्ज बॉडी जो है वो लेकर गया ठीक है यह दूनों त पॉस्टिव चार्ज और अभी तो यह बॉडिस मिली में थी अब मैंने इन दोनों को अलग-अलग कर लिया दूर दूर ले लिए ठीक है तो यहां कैसे चार्ज थे नेगिटिव यहां कैसे थे पॉस्टिव मैंने इस वाली बॉडी को भी हटा लिया अब इधर इसके पास में तो सिर्फ negative charges exist करने लगे और बी बॉडी जो थी उसके पास में क्या एक्जिस्ट करने लगे positive charges तो negative charges की existence इसी लिए ज़्यादा हो गई इस वाले portion में जैसे देख इस positive के कारण यहां अब जो यह दूर को पॉजिटिव गया ना इसके कारण यहां पर भी कौन इखटा हो गया एक्स्ट्रा तो इस पूरी बॉड़ी को जब हम लोग दूर ले गए इसको हटाने के बाद में तो इसके उपर तो मेरे को कौम से चारजेश देखें नेगेटिव का एक्सेस दिखा और इसके उपर मुझे क्या दिखा विटा डेफिसिट दिखा तो यहां तो आई डेफिसिट और यहां पर क्या आई नेगेटिव की एक्सेस तो यहां तो नेगेटिव थे ही साही यहां और इखटे हो गया और यहां जो यह नेगेटिव इखटे थे पहले से इस वाली जग बात समझ में आती है इस तरह से आप लोग इंडक्शन यानि बिना छुए चीजों को चार्ज कर सकते हैं जैसे यहां पर इसको दूर रखा है कैसे रखा है इसको दूर रखा है अडाया नहीं है जबकि कंडक्शन के अंदर तो अडाना पड़ता है समझे तो यह होती है अपन चलो इलेक्ट्रिक चार्ज की बेसिक प्रॉपर्टीज जो अभी मैं आप लोगों को शुरू में ही बता के आया था वही सारी प्रॉपर्टीज बटा यहां पर भी लिखी हुई है ठीक है हम लोग सब पॉइंट चार्जेस की ही बात करते हैं एडिटिविटी ऑफ चार्ज है ना मानले कोई माइनस क्यू त्री चार्ज भी मौजूद है तो माइनस क्यू त्री और करते हैं समझ गए यही वाली बात यहां पर आपको बताई गए है अल्राइट एडिटिविटी के बाद में बटा कंजर्वेशन बताया है तो कोई भी अगर बाड़ी है उसके उपर चार्ज जो है वो आपका कंजर्वड रहता है उसके अंदर कोई बड़ी बात नहीं है कोई ऐसी बहुत भारी बात जो है वो आपसे नहीं बोल दी गई के चार्ज के बारे में ऐसा क्या हो गया कोई भी अगर आइसोलेटेड इस्टम है टोटल चार्ज ऑफ हुआ है ठीक है आओ ऐसा ही सिस्टम के अंदर सारी चीज़े निकाली नहीं है यह इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो है वो लिखा हुआ है एक कूलम क्यूंकि एक बड़ा चार्ज होता है तो आपन लोग मिली कूलम माइक्रो कूलम जो यूनिट से विटा वो खूब काम में ले प्लस माइनस एनी लिख दो उसको ठीक है ना उसी चीज़ को यहां पर तरीके से बताया गया है जो अपन लोग देख सकते है ठीक है मेरे बच्चों है ना ये कहानी सारी की सारी चार्ज की है जो आप लोगों को अच्छा से पता होनी चाहिए राइट मैंने तो आपको पॉ पर अपन लोग तो आईडियल केस वाला इही मान के चलते हैं अपने को उसकी कोई और क्या पूछ लिया रहता है आप लोगों से बहुत नियुमेरिकल है वह पूछ लिये जाते हैं जो मैंने आप लोगों को करवा रखे हैं आपके क्वेश्चन वाले सेग्मेंट के अंदर जहां पर आपको क्वेश्चन जो पार्ट है वह आ जाएगा सीबी एसी और ओल्ड क्वेश्चन के साथ-साथ आप लोगों को क्या मिल जाएगा उसके अंदर आपको मिल जाएंगे बिटा आपके objective इसाथ अब जो आजकल सीबी एसी जो है वो पूछने लगी तो ओल्ड क्वेश्चन प्लस objective दोनों ही आपको मिल जाएंगे कुछ और बिटा इन चार्जे इसके बीच में से जो डिस्टेंस है एक दूसरे का वो अगर आर है ठीक है तो क्यूंकि मानले दोनों जो चार्जेस हैं वो सेम है तो क्यों क्यों के ऊपर एक फॉर्स लगाएगा जिसकी वैल्यों कि फॉर्स आण टू दू यू टू और इसे एक ट्यू तो जो है वो एक्टर क्वांटिटी होगी डिरेक्शन के साथ उसको डिफाइन करेंगे और हम लोग इस वाली फॉर्स के लिए यह बोलता है एक इसके फोर्स होती है कि इन्वर्स्ली प्रपोर्चनल टूट जब इसको कनेट किया जाता है तो जो फोर्स आती है क्या आती है क्यों क्यू टू अपान आज स्क्वेर जिसके अंदर के जो बिटा वो coulombs constant कहलाता है यह मैंने यहाँ पर magnitude of the force वो आप लोगों के लिए लिखा है ठीक है जब बिटा direction के साथ लिखूँँगा तो इस वाले r vector का जो cap है वो मैं multiply कर दूँगा जैसे ही बिटा r cap multiply होगा तो हमारे पास में जो force है उसकी value क्या हो जाएगी वो लो k times of q1 q2 upon r square multiplied by r cap और बिटा जो r cap है इसकी जब value मैं यहाँ पर put करूँँगा तो k q1 q2 upon r cube multiplied by vector r यह हमारे पास में जो vectorial answer है बच्चों वो निकल के आ जाता है और हमें कोई दिक्कत नहीं आती ठीक है तो this is the vector form कि कौन सा form हो गया बटा vector form ठीक है और यहाँ पर जो medium अपन लोग मान के चल रहे है वो air है या फिर vacuum है जिसके लिए यह सारी सारी चीज़ है लिखी जा रहे है ठीक की जो value है बटा SI units के अंदर 9 into 10 की power 9 होती है अगर हम इसकी unit भी लिखना चाहें के की तो के की unit के आजाए कि जल्दी से बदा Newton meter square per coulomb square तो nm square per coulomb square इसकी unit होती है के को अपन लोग बटा 1 upon 4 pi epsilon naught के थुरू भी represent करते हैं ठीक है SI में तो के की value यह होती है मतलब MKS या SI जो भी भोल ले CGS में K की value 1 हो जाती है इसमें epsilon naught जो है बटा यह permittivity of free space कहलाता है permittivity of free space ठीक है बच्चों यहां ना epsilon naught इसकी जो value है वो क्या होती है 8.85 इंटू 10 की power minus 12 ठीक है 8.85 इंटू 10 की power minus 12 इसकी unit क्या हो जाएगी उल्टी हो जाएगी तो कूलंब स्क्वेर पर Nm स्क्वेर के का inverse है न बटा permittivity of free space या फिर permittivity of vacuum यह इसका प्यार बड़ा नाम होता है ठीक है यह बटा central forces होती है और F12 जो अपन लोग लिखते हैं उसकी value जो है वो minus F21 के बराबर होती है यह बात सबको पता होनी चाहिए यही आपको इसके अंदर बताया गया है यह सब चीज़े जो है वो भाई ठीक है बटा राइट मैंने आपको उधर बता दी कोई जिनता वाली बात नहीं है ठीक है इसके अंदर यह बात ध्यान रखना बटा कि कूलम्स लॉट जो है वो एक simple mathematical statement है ठीक है इनीशियली जब एक्सपरिमेंट के लिए अरेव गिया था तो वाइल डा ओरीजनल जब कूलम्स ने सब discovery की थी ना बटा तब कूलम्स को magnitude of charge के बारे में बहुत ज्यादा जो है knowledge नहीं थी तो कूलम्स ने ऐसे Newton का result देखा GM1 M2 by R² और अपना result जो है वो बना दिया है ना सच्चा ही यह नहीं है पर ठीक है अपने ऐसा बोल देते हैं इसके अलावा जब अपन लोग सारी चीज़े लिख लेता है जो मैंने अभी आपको बताया था इन लोगों ने क्या किया है एक औरीजन मानके वेक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन करती है और फिर बिटर डेल्टा आर वेक्टर जो है उसकी कैलकुलेशन कर दी है और टू एक्टर माइनस रवन वेक्टर के साथ ठीक है आजा चलो बैट तो यह हमारे पास में वेक्टोरियल फॉर्म में जो आंसर है वह आ गया है राइट चलो अ कि अना कूलम के बारे में सब कुछ बताया गया है जो अपन लोग देख रहे हैं और हम लोगों ने डिराइव कर लिया ठीक है अब बिटा अगर मुल्टीपल चार्जेज हो जाता है कैसे चार्जेज बढ़ाता है इफ देर आर मुल्टीपल च पर देख वे डिया था वेट लिया था क्यों था तो अगर इस तरह से आपके पास में चार चार्जेज मौदूत थे तो इस चार्ज के करण इस चार्ज बीटा फोर्स आपका इधर लग जाएगा चिक है इसकी वैल्यू ओए है इसकी भी वैल्यू एफ होगी और इसकी जो है वो आप लोगों के पास में कुछ एफ डैश होगी तो आपकी जो एफ और एफ का नेट होगा वो एफ डैश की डिरेक्शन में होगा मानले स्कुएर के ऊपर रखा है अपन तो स्कुएर वाला क्वेश्चन ही कर लो जो बोड के अंदर भी पूछा गया था ठीक है तो बोड का जो क्वेश्चन है उसी क्वेश्चन को कर लेता है एसाइड का स्कुएर है और अपन लोगों को इसके ऊपर जो है नेट फोर्स की वैल्यू नेकाल लें तो इन इसके कारण इधर इन भाई साब के कारण इधर इस एफ डैश की अगर वैल्यू लिखो तो क्या हो जाएगी क्यू स्कुएर अपन इस बार विटा रूट टू है मतलब तो जब नेट फोर्स लिखेया तो क्या लिखेया एफ नेक्ट तो देख इसका और इसका नेट यह दो दोनों तो बराबर है तो रूट टू क्यू स्कूर बाय एस्कुर और प्लस क्या हो जाएगा यह वाली जो फोड सेगे एक दिरेक्शन में दोनों तो यह आपका एफ नेक्ट की जो डेक्शन है वो हमारे पास आगया क्यू स्कूर अपन हो एस इन दोनों को एड करना है यह इन दोनों को क्या करना है एड तो तो के क्यू स्क्वेर अपॉन ए स्क्वेर को कॉमन मार और यहां पर क्या लिख दे रूट टू प्लस वन बाइट लो भई आंसर वह वह आपका आचुक है अब बोड के अंदर एक बार ट्राइंगल बना के दे दिया ट्राइंगल के ऊपर निकाले साथ डिगरी का एंगल के हिसाब से सॉल हो जाता है तो कोई बड़ी बात उसके अंदर नहीं होती है हम लोग इस तरह से क्वेश्चन को आराम से सॉल क कर सकते हैं ठीक है तो यह जब मल्टीपल चार्जेश होते हैं तो अपन लोगों को वेक्टर अना बहुत ज़रूरी है और जो यह तरीके से अपन लोग निकालते हैं इस सब चीजों को इसको बोलते हैं अपन लोग प्रिंसिपल और सूपर पोजीशन तो जब बोड में को सब्सक्राइब करना होगा तो एक हम लोगों ने प्रिंसिपल इन्वेंट कर रखा है जिसका नाम क्या रखा है प्रिंसिपल और सूपर पोजीशन ठीक है राइट यह सब चीजें जो है यह वही बता रखिए ठीक है मेरे बच्चों शालो आगे आजाओ यह निकाल रखिए तो कहां ही वही है ठीक है एक बात और ध्यान रखना कि दो चार्जेश के बीच में जो बिटा से लगती है जैसे मानले यह क्यू बन चार्ज था यह मानले कोई फॉर्स लगाएगा इस स्की विल्यू प्रशीं डिरेक्शन में इसकी वैल्यू एक बीच्चों जो धिक्स के उपर फोर्स जो है वो लगा रहा है ठीक है यह फोर्स कित्ती लगा एक मानले इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो एक्स है तो वो क्या होगी के Q1 Q2 डिवाइड़ बै एकस स्क्वेर तो यह दूसरे किसी चार्ज के कारण Q2 के उपर जो बटा Q1 के कारण फोर्स लग रहा था उसके उपर कोई एफेक्ट थोढ़ी ना आया जो भी ऐफेक्ट आया तो नेट फोर्स के उपर आया ठीक है तो एक चार्ज के कारण जाहिए ओपन को यह वैक्टर सम के बारे में बात की गई है बच्चों किस तरह से वेक्र सम नेकर और फाइनली आंसर आ गया और अब चर्चा करेंगे हम उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड की तो असलिए में इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है जब हम लोग यह सब चीज़ें के क्यूब आड़ स्कॉर वाला जो आंसर है इसकी जब बात करते हैं तो मैं तिरको समझाता हूं जिसस पर मेरे पास में छोटक्रम को इसको मैं यहां पर कहीं लेकर आया कई है के कहीं से भी जरूरी नहीं इस referring को जब बटाए सके पास में लाया। तो इस वाले छोटे चार्ज Q को कुछ-कुछ फील होना शुरू हुआ वो क्यों फील होना शुरू हुआ क्योंकि लोगों को पता था कि एक चार्ज यहां पर क्यू जो है वो रखा हुआ अगर मैं वैसे ही इसको इंफिनिटी से ला रहा था और कोई चार्ज आसपास में नहीं मौझूद था तो इसको कुछ नहीं हो रहा था पर अगर पहले से कोई चार्ज मौझूद था और मैं इसको लेकर आ रहा था है ना तो इन दाट केस इस Q के उपर कुछ-कुछ होने लगा वो जो कुछ-कुछ था ना उसके बारे में किसी को पता नहीं था ये कुछ-कुछ था हमें कुछ भी पता नहीं था क्यूं था पर ये था हमें कुछ नहीं पता था जब इनिशियली कुछ पता नहीं था न तो हमने ऐसे-ऐसे बना लिया बहुत मजाते हैं उनके पास बैटने में ठीक है तो वो दोनों ही तरह के effect जो है आपको Q जो है वो दिखा सकता है तो इस Q के कारण कोई तो ऐसी चीज जो है वो produce हो रही थी जो इस वाले Q charge को कुछ-कुछ हो रहा था समझें इसका वो जो कुछ-कुछ होना था उसी चीज को हम लोगों ने क्या नाम दे दिया विटा इलेक्टरिक फीड यह जो महसूस कर रहा था कि किस चीज के कारण महसूस कर रहा था इस Q ने कुछ तो ऐसा produce किया था कि इस Q को कुछ-कुछ हुआ ठीक है वो कुछ-कुछ किस के कारण हुआ उस चीज का नाम हमने क्या रख दिया विटा इलेक्टरिक फीड जो है वो नाम रख दिया और जब हमने इसको define किया तो हमने कैसे define किया हमने लिखा इकी जो value होती है वो हमारे पास होती है force on the test charge divided by the test charge कैसे define किया इस charge के ऊपर जो आपकी force लग रही है वो और divided by वो charge खुद तो force on the test डिवाइड़ बाइट ये ऐसे लिख लो force on test charge कि ढूपा अ-पाउन आर स्कुएर डिवाइड़ बाइड बैक्यों और आपके पास में क्या बच जाएगा के Q अपॉन आर स्क्वेर्ड जिसे आप प्यार से क्या लिख सकते हो वन अपॉर पाइपसाइलम नॉट इंटु क्यू बाइ आर स्कॉर्ड तो यह आपकी इलेक्रिक फील्ड की वैल्लिव है किसी पॉइंट चार्ज के का रहा है यह जो वैल्लियो लिख है बच्चों कि क्या पॉइंट चार्ज के कारण क्या है एक इलेक्रिक फील्ड की वैल्लिव जो है वो लिखी हुए ठीक है ड़न अब यह देख इलेक्रिक फील्ड प्रडियूस कैसे होती है उसके बारे में बताया गया है बटा कोई अगर पॉजिटिव चार्ज है प्लस क्यू है तो इलेक्रि अंदर आती होगी इसको अपन लोग क्या बोलते हैं और इसको अपन लोग क्या बोलते हैं वाटा रेडियली आउटवर्ड इसको अब आगे देखता है इसके बाद में बाद में डिवाइड किया होगा तो इस सारी इत्ती सारी जो कहानी है ना उसके अंदर वही बता रहा है जो मैंने आप लोगों को बता होना चाहिए वो यह है कि जब भी हम लोग कोई चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फीड जो है उसको ड्रॉ करते हैं जैसे अगर आप लोग भ्यान देंगे तो फॉर्स है इसकी वैल्यू जो है वह क्युँई देर क्वांटिट्री होती है और हमारी जो फॉर्स है उसकी वैल्यू क्या और लगती है, this is a force which the charge experience is और अगर वो force experience कर रहा है तो बिटा वो accelerate भी हो सकता है force लग रहा है तो वो क्या हो सकता है, accelerate भी हो सकता है और हर अलग-अलग distance के उपर, क्योंकि आपकी electric field अलग-अलग होती जाएगी, तो आपका जो denominator है, वो बढ़ा होगा और अगर denominator बढ़ा होगा तो as a whole जो आपनों की force है, वो कम होती जाएगी, ठीक है? यह बात हमें यहां से पता लगती है तो इस Q के कारण जो electric field बटा बाहर निकल रही थी, उसके कारण जो force experience की इसने, वो क्या की बटा QE? यही अगर मान लो minus Q charge मौझूद होता, तो minus Q charge जो है, वो किस तरह से force experience करता बटा? वो इसके opposite direction में force जो है, वो experience करता यानि की pass आता होगा Inwards, minus Q को क्या एहसास होता बटा? कि जो force है वो towards लग रही है, यानि opposite to the direction of field जो है आप लोगों को force का एहसास होगा, छीक है? यह इसके उपर QE लगे लिए opposite to the direction of electric field, अगर मैं यहाँ electric field की direction बनाता हूँ, तो बटा यह direction होगा ही किसकी आपकी electric field और यहाँ पर भी अगर बनाता हूँ, तो यह direction क्या होगा ही आपकी electric field की जो मैंने यहाँ पर आपके लिए ड्रॉ कर रखे, तो electric field तो यह दर है पर force जो है वो opposite direction में है, तो हमेशा याद रखें, plus Q charge जो होता है, उसके उपर force और electric field जो है, यह दोनों यहाँ पर लोगा है, और यही अगर minus Q charge होगा, तो आपकी force और electric field जो होगे, यह क्या होगे, यह क्या होगे, इन केस आपने minus Q charge जो है, वो लिया, ठीक है, electric field अलग जा रही होगी, force उसके opposite होगा, और इस case में electric field जिदर, उसी direction के अंदर आपकी force होगी, ठीक है, आप ऐसा भी बोल सकते हो, यहाँ पर, कि यहाँ theta की value जो है, वो 0 degree मिलेगी, और यहाँ theta की value पाई मिलेगी, ठीक है, तो यह तो इतनी बाते हैं, आपन कुछ भी कर सकते हैं, है ना भई, आओ, तो यही सब बाते हैं यहाँ पर बता ठीक है भाई साथ, चाला, तो एक system of charges के कारण electric field क्या होती है, तो जैसे अपन लोग, force लिख रहे थे, जैसे अपन लोग क्या लिख रहे थे, force लिख रहे थे, तो जैसे मानले, यहाँ पर मैंने, प्लस Q charge ले लिया, example से करते हैं, यहाँ पर भी plus Q charge ले लिया, ठीक है, यहा पर भी किसी ने बोला कि माइनस Q ले लो, तो माइनस Q ले लिया, अब हम लोगों ने एना, एक arbitrary point जो है ना वो पकड़ लिया, let's say कि मैंने एक P point जो है वो यहाँ पर ले लिया, और इस P point के ऊपर मेर से पूछा कि electric field की जो direction है, वो क्या है, ठीक है, बोड का question है, जो मैं electric field है, उसकी direction क्या होगी, तब उसकी direction इधर होगी, radially outwards, इस Q के कारण किदर होगी, सरे इधर होगी, और value जो है, वो दोनों की क्या होगी, बटा, same होगी, यह वाली जो length है, इस length को अपन लोग calculate कर लो, how much is this length, जल्दी बता, बई, this is root 2 है, यह root 2 है का आदा, तो root 2 A by 2, कि ठीक है, A by root 2 जो है, वो यह वाली length है, इसको X लिख लेता हूँ, ठीक है, X की value क्या है, बटा, A by root 2, तो यह अपना 1 मान लो, इसको अपन लोग 2 मान लेता है, तो यह मैंने लिख दिया, बटा, E1, यह मैंने क्या लिख दिया आपके लिए, E2, अच्छा, इसको अगर 2 मान है, इसको मान लिया, 3, इसको क्या मान लिया, बटा, 4, तो 3 के कारण जो आपकी electric field आएगी, उसको भी मात कर ले, 3 के कारण जब मैंने electric field देखी, भाई साब, तो वो इधर यह आ रही थी, तो यह आपकी क्या हो गई, E3, और जब इसके कारण देखी, तो इसके कारण भी पा कर सकते हैं, बच्चों, वैसे ही, जो आप लोग principle of superposition apply कर रहे थे, वो बिटा आप लोग यहां पर भी apply कर सकते हैं, और vectorially सारी की सारी चीजों को solve कर सकते हैं, तो आईए देखते हैं, कैसे principle of superposition यहां पर apply होगा, इन दोनों का net किया, तो यह टूई, यह भी टूई, तो मै तो मेरा जो final answer है, वो क्या हो जाएगा, 2 root 2e, और e की जो value है, वो किती है, kq upon r square, r का मतलब x square, x की value किती है, बच्चों, a by root 2, तो kq upon a by root 2 का square, इसका मतलब क्या हो गया, बोलो, 2 kqs by a square, तो मेरा जो final answer है, बटा, e net, उस answer की value क्या हो जाएगी, बोल, 2 root 2e, तो 2 root 2 into, कितना, kq upon a square, into, sorry, 2 kq by a square, तो कितना हो गया, 4 root 2, kq upon a square, यह मेरा final answer है, भाया, देख लो, p point के उपर, electric field अगर कोई लिख वाएगा, तो, समझे, इस तरह से हम लोग यह वाले question करता है, छीक है, 4 root 2, kq by a square, this is the final answer, for electric field, e net, 2 either, 2 either, 2 2e connect, 2 root 2e, खतम, solve कर लिए answer आगया, कोई दिक्कत नहीं, तो इस तरह से electric field में भी आप लोग principle of superposition का पूर्ण उपयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, छीक, आईए, तो यही सब बातें बटा बताई हुई है, जो अपने को अब पढ़ने की कोई ज system of charges and is independent of the test charge, test charge हो divide होके cut गया, तो उससे बिल्कुल independent था, तो term field in physics generally refers to a quantity that is defined at every point in space and may vary from point to point, मतलब हमेशा, जैसे मानले मेरी मैं बोलू मैं एक charge हूं, मेरी electric field कहां तक है, infinite तक है, जब तक r की value infinite नहीं पहुँचेगी, तब तक मेरी electric field 0 नहीं होगी, मेरा influence to infinity तक है, पर बह हाँ, यह condition जो है बटा हो बताया गया है, true physical significance is however emerges only when we go beyond electrostatics, ठीक है, और इसमें अपन लोग electromagnetic phenomenon जो है उनको पढ़ता है, तब अपने को जाके असलियत जो है, इसके अंदर पता लगती है, electric field की, क्योंकि असली में बटा, जहाँ पर भी electric field exist करती है ना, वहाँ पर magnetic fields वो भी exist करती है, यह अपन लोग आगे जाके पढ़ता है, तो जब charges rest पे थे तो electric field की कहानी पढ़ लिए, पर जब आपने constant velocity से charges को move करा दिया, तो electric field भी आ गई, magnetic field भी आ गई, और वहीं अगर आप लोगोंने उनको accelerate करा दिया, तो बिटा, electromagnetic waves आ गई, तो इतना भारी concept होता है ना, constant of charge produces electromagnetic waves and so on, वो मैंने आपको वैसे ही बता दिया, ठीक है बटा, तो electric और magnetic fields अब दोनों आ जाती है ना, तब कहानी में तिक्कत होती है, तो concept of fields आप फेराडे ने सब से पहले दिया था, और अब यह एक बहुत ही central concept है physics में, जो आपन लोग जानते हैं, ठीक है बटा, अब करेंगे electric field lines की, तो electric field lines हो है, वो मैंने बनाई थी आपके लिए, जैसे मानले plus q charge है मेरे पास, तो plus q charge के लिए अगर मैं electric field lines हो है, वो बना रहा था, तो वो इस तरह से radially कहां बना रहा था, बटा, radially, outwards हो है, उनको मैं आराम से अपने draw कर रहा था, ठीक है, यह हमारा क्या प्लस q, अब यही मानले minus q charge था, तो minus q के लिए अपन ने कैसे बना दीती इसको radially inverse हो है, उस तरह से अपन लोगों ने draw कर दीती, अंदर आती हुए, तो हम यही बोलता है, आईदर generated at positive or infinity, and they are terminated at negative or infinity, समझ गया, तो generate कहा होती है, बटा, positive or infinity, और terminate कहा होती है, negative और infinity, इस तरह से अपन लोग आराम से बोल लेता है, ठीक है, यह बना हुआ है, प्लस q के करने से बाहर जाता हुआ, इस arrow को यह लोग सोटा क्यों करते जा रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे अपन लोग दूर जा रहे हैं, वैसे वैसे electric field का magnitude है, वो भी क्या होता जा रहे है, यहां पर जो बढ़ रहे हैं, यह बात यहां पर आपको बताई गई है, यह हमारे किसी काम का नहीं है, इसके अंदर बस यह बताया हुआ है, बटा कि electric field lines वो है, वो जितनी हिस से cross हुई, उतनी ही इस वाले हिससे से भी cross हो रही है, यह वाली बात बटा यहां पर बताया है, ठीक है, दूसरी बात यहां पर जो सिखाई है, वो क्या सिखाई गई है, कि यहां पर जो portion है, जहां पर बटा density of electric field lines वो है, वो जादा है, उस वाले portion के अंदर अगर हम लोग बात करें, तो वहां पर electric field का magnitude है, वो भी जादा होगा, influence भी जादा होगा, तो जैसे मानले, electric field lines को मैं इस तरह से बनाओ, है ना, और मैं आप लोगों को बोलूँ, कि यह electric field line है, इसमें एक point A है, यहां पर B point जो है, तो यहां जादा line है, तो हम लोग सीधे-सीधे क्या बोल सकते हैं, यह जो है, वो greater than होगा, किस से बिटा, EB से, समझ गए, दूसरी बात, electric field lines हो है, वो इ जो की possible नहीं है, इस वाले point पर आपने ऐसे tangent डालें, तो आपने वो field का जो direction है, वो मिल जाएगा, ठीक है, अब ऐसा तो possible ही नहीं है, कि एक ही point पर दो field के direction हो, क्योंकि electric field line जो है, वो आपको net electric field के बारे में idea जो है, जो है, इसलिए अपन लोग जब forces भी mark करते हैं, तो व Q charge जो है, वो यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है, इन डाट केस, उस plus Q के ऊपर जो force लगेगी, वो इस तरह से लग जाएगी, सीधे सीधे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना, और यही मानले, यहाँ पर कोई minus Q charge रखाता, तो minus Q के जो force है विटा, वो opposite to electric field tendentially लग जाएगी कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो क्योंकि direction विटा, same और anti-parallel ही होता है, इसलिए आपन लोग इन वाली lines को, जो electric field lines अपन लोग बना रहे हैं, इसको आपन लोग electric lines of force भी बोल देता हैं, क्या बोल देता हैं विटा, इसको अपन लोग electric lines of force, तो यह दोनों ही इसके नाम होत आइधर you call it electric field lines और you call it electric lines of force, वो आप लोगों की personal choice है, जो भी आप इसका नाम रखना चाहते हैं, ठीक है, यह concept जो है, इसका underline concept है, जो आपने को पता, clarity है, तो यह आपकी electric field lines का, जो एक major मतलब क्या बोलता है, properties है यह वो है, साथ ही बटा, intersect नहीं करती है, close loops मां exist, नहीं क ठीक है, इनका existence close loop में नहीं होता, positive या infinity से generate होगी, negative के ऊपर जाके terminate होगी, अधरवाइस तो चलती रहेंगी, अनन्द पता, ठीक है, चलोगा, यह सब बाते जो हैं, वो यहाँ पर लिखी हैं, जो आपन लोग जानते हैं, बहुत अच्छे से, यह बिटा area वगेरा का आप लोगों को करना नहीं है, तो इसलिए कोई tension वाली बात नहीं है, मैंने आपको बता दिया, कि जो area माग कर रखे हैं, वो किस तरह से था, ठीक है, यह सब बाते हैं, यहाँ पर भी बताई गई हैं, कैसे positive charge और negative charge को लिया गया है, इसमें कुछ special diagram आप लोगों को देखने को मि देखो, plus q, plus q अगर ले लेंगे बिटा, तो आपको कुछ इस तरह की electric field lines वो मिलेंगी, ध्यान रखना, और ऐसे plus q, minus q, अगर same magnitude के charge में बिटा, तो इसको अपन लोग डाइपोल भी बोलता है, इसको अपन लोग प्यार से क्या नाम रख देते हैं, बिटा, डाइपोल, तो कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं आती है, आप लोग देख सकते हैं, EFL do not form any close loops, this follows from the conservative nature of electric field, बिटा आपकी जो electrostatic forces होती है, conservative होती है, close loop के अंदर जो work done है, आप लोगों का हो 0, क्या होता है, आता है कि नहीं आता, कुछ पता नहीं है, तुम्हें conservative के बारे में, ठीक है यही लिखा हुए, ठीक है, two field lines can never intersect each other, field lines start from positive charges and negative charges, सारी बाते वहीं जो मैं आप लोगों को बोलता आ रहा हूँ, ठीक है भाई, चलो, और इसके बाद में जो चर्चा होती है, वो किसकी है, electric flux, देखो भई, तो flux के बारे में जब बात की, तो हमने क्या बूला, flux को आप लोग इस तरह से देखें, कि flux क्या है बटा, number of electric field lines है, flux क्या है, आपकी number of electric field lines है, जो कि किसी surface से पास सर रही है, basically energy, क्या होता है ना, कि जो आपकी electric field lines होती है, बटा, वो energy अपने आप में carry करते है ठीक है, तो energy जितनी भी carry करती है ना, वो सब electric field lines होती है, ठीक है, carried by electric field lines, और ये जो बटा, आपकी electric field lines energy को carry करती है, जब भी ये किसी surface को cross करती है, तो आपन लोग उसका अंदाजा लगा सकते हैं, कि बटा, कितनी energy जो है, वो surface के तुरू जा रही है, तो हम लोग count of number of electric field lines क क्या बोलतेते हैं, बटा, count of number of electric field lines is called flux, ठीक है बटा, इसको आपन में क्या नाम रख रख है, flux जो है, वो नाम रख रख है, ठीक है, we define analogous quantity, call it electric flux, ठीक है, और इस electric flux की जो हम लोग value लिखते हैं, बटा, phi से represent करते हैं, और इसको आपन लोग क्या लिखते हैं, बटा, q inside upon epsilon naught या फिर integration of e.da, इस तरह से अपन लोग इसकी values को लख सकते हैं, यानि कि ये electric field पे, और बटा, area के ऊपर depend करती है, और उनके बीच में जो angle बनता है, उसके ऊपर भी depend करती है, ठीक है, e for electric field, a for area, अब अगर बटा, electric field और area के बीच में बनने वाले angle पे भी depend करेगी, और यहा हम लोगों ने क्या किया बिटा, ऐसा बोला कि area क्योंकि एक vector है, तो अपन लोगों को जो surface है ना बिटा, उसके हिसाब से हमेशा area की direction को मान के चलना पड़ता है, positive, negative जो भी है, तो अगर आपके planar surfaces होते हैं, है ना, तो अपन लोग क्या करता है, outward normal को, अपन लोग क्या मान लेता है, area vector की direction, ठीक है, outward normal जो है, उसको अपन लोग area vector की direction है, उसको बढ़िया से एकदम मान के चलते हैं, ठीक है, ऐसी मान ले तिर पास में disk हो गई, है ना, तो outward normal जो है ना, उसी को तू area vector की direction हो मान ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, वहीं जो आपके close surfaces होत ठीक है, वो सब आपके area vector की direction हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना वहीं, तो इस तरह से हमेशा parallel to electric field जो है, वहीं आप लोगों का क्या आ जाता है, area vector जो है, वो आजाता है, और आपको कोई दिक्कत जो है, वो नहीं आती है, ठीक है, इस तरह से यह सब कहा जो है, वो बना सकते हो, यह आपका area vector, जहां भी है, पीछे बनाना है, पीछे बना लो, dot बना लो, cross बना लो, सारी इसारी चीज़े कर लो, तो ऐसे area vector को आपको fix करना पड़ता है, चाहे ऊपर fix कर लो, चाहे कहा fix कर लो, नीचे fix कर लो, पर जिस भी direction में fix करो, उस direction से सीधे lines जो है, वो pass हो रही है, मझे से, इसको आप लोगोंने थोड़ा सा orientation को change किया, तो बटा, line जो है, उसी के हिसाब से change हो गई, पास होना, तो यह जो सब dependency है, यह आपने को ऐसे ही पता लगती है, तो जैसे मानले मेरे पास में कोई, इस तरह की मानले disc थी, और इस वाली इस angle is given to me as 30 degree, यह आप लोगों की electric field है, ठीक, और मेरे से पुझा, flux की जो value है, वो बताओ, तो मैं जब flux लिखूँआ न, तो यह cos 30 लिखूँआ क्या, यह बताओ सबसे पहले तो, अब जैसे ही मैंने यह लिखा तो यह हो गया, क्यों हो गया, क्योंकि बटा, area जो अपन ल होगा, तो E और A के बीच में जो angle है, यह E है, और यह आपका A है, तो यह angle तो 60 degree हो जाएगा, तो इसलिए यह लिखना क्या हो जाएगा, बटा, आपका गलत हो जाएगा, और जो सही चीज होगी, वो क्या होगी, यह cos 60 होगी, और हमारे पास में जो answer है, यह by 2, तो that's how the answer will come out, ठीक है, इस तरह से जो आपका answer है, वो निकल के आएगा, यह by 2 के बराबर, तो this is how you are going to do it, राइट, है ना, यह बात के ध्यान रखना, यही सब चीज़ें इसके अंदर लिखके समझा रखी है, माने आप लोगों को वैसे यह वाली बात जो हो समझा दी है, ठीक है, चलो नॉर्मल जो है वो डाल रखी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है, 3D फिगर वगरा जो होता है वो, है ना, यह बात ध्यान रखना, यह देख वोगों कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगी, ठीक है मेरे बच्चों, है ना, यहां पर बटा देखो, फ्लक्स की पहले तो एलेक्टरिक फील्ड आ गई, उसके बाद में क्या आ गया, एरिया, तो न्यूटन पर कूलम मीटर स्क्वेर, है ना, तो एनम स्क्वेर पर कूलम, इस तरह से भी आप लोग इसकी जो यूनिट है वो लिख सकता है, बेना किसी समस्या के यह बात सब लोग ध्यान चीक है, दूसरी बात, जब हम लोग बिटा फ्लक्स को और अलग तरह से डिफाइन करते हैं, तो अपन लोग फ्लक्स को किस तरह से लिखते हैं, मैंने आप लोगों को बताया था, तो वो आगे जाके अपन लोग उसको गौसलो के अंदर पढ़ेंगे, आगे जाके उसको अ अपन लोग से भी जाती है, तो वो बेसिकली एक एप्लीकेशन और फ्लक्स है, जिस पार्ट को हम लोग देख रहे होंगे, तो आप लोग उस चीज की जो चिंता है, वो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है मेरे बच्चों, है ना, और इसके बाद में जो हमारा पार्ट वो part आता है कि सका बच्चों electric di apole का ठीक है कि तो देख लो in elementary dipole का अंदर क्या होता है daiji poole के बारे में विटा जो हम बात करते है तो dipole kya है यह मैं आप लोगों को बता जा जो एक तो a.dusra क्या है बच्चों आप तो यहों का माइनस चोर्ज और इनके बीच में तो डिस्टेंस है वो एक है ठीक कि चार्जज आफ दसेम मैगनिट्टूड चार्जज का मैगनिट्टूड कैसे लेना आपको सेम लेना है इके डेक्शना आपका डाइपोल होता है और डिस्टेंस उनके बीच में तो अपने उसका नाम क्या रख रख है डाइपोल तो दुनिया में डाइपोल है अगर आप लोग वैसे एक एक पर करेंगे तो वह एने प्लस तो यहाँ पर भी जो डाइपोल मुमेंट होता है है और इसको अपन लोग यह कशा ग्रेजेंट करते घाशूंव इक ब्लेंके तो है यह हमारी value होती है कि इसकी dipole moment की इन्टू 2a is the dipole moment ठीक है dipole moment की जो direction है जब वो हम लोग देते हैं विटा तो वह आली direction हमारी कहां से आती है negative to positive charge ठीक है यानि की minus q से plus q की तरफ जो आपकी direction है वो आप लोगों को मिलती है तो अगर मैं mark करना चाहूं डाइपोल बना के direction यह मान ले बटा plus q है और यह क्या है तिरे पास मैं मान ले minus q है और मैं अगर direction मार्ण करना चाहूं तो minus q से plus q की तरफ यह आपके dipole moment की जो direction है बटा गोगी this is how you are going to mark the direction यह आपका dipole moment होता है ठीक है ना वेक्टर quantity यह ध्यान रखेंगा तो अगर यहां पर मेरे सोगई dipole moment पूछेगा तो यह मेरे पास में बन गया minus plus का ठीक है यह वाला और ऐसे यह बन गया मेरे पास minus plus का तो यह पी की direction क्या होई इधर इस में पी की direction क्या समझ रहे हो तो आप लोग ऐसे dipole moment वगरा की जो proper calculation है वो भी कर सकते हो कि यह भी पी है यह भी पी है तो यहां पर आपके पास में जो पी नेट है उसकी value आ जाएगी पूरा वेक्टोरियल चलता है मामला तो आप लोग बहुत आराम से उस वाली चीज को निकाल सकते है principle of superposition वगरा जो है वो अपलाए कर सकता है कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं आती है ठीक है ध्यान रखें एक प्लस क्यू एक माइनस क्यू सेम मैगनिट्यूड ऑपोजिट नेचर तो हमेशा आएगा जीरो आएगा यह बात ध्यान रखना दूसरा जो इसमें एक और बिटा हम लो प्लस क्यू चार्ज है और यहां मानले ता हूं बिटा आपके पास में एक माइनस क्यू चार्ज मोजूद ël और इनके बीज की आदे संका कन्सिटर कर लेता हैं यह सेंटर वाली लाइन है और संटर वाली से माश्ण दोने हो हुँ क्या और आरल है और आप इन दोनों के कारण हम लोग जो electric field है ना बच्चों वो लेखने वाले हैं ठीक है plus q के कारण बेटा p के ऊपर जो electric field होगी उसकी direction यह होगी plus q दूर जाती होई और minus q के कारण जो electric field होगी उसकी यह होगी बेटा e due to minus q पास आती होगी ठीक है electric field की value होती है के q by r square अगर मैं डिस्टेंस ना पूंगा प्लस q से तो प्लस q से मेरी जो distance है वो कित्की हो जाएगी यह वाली distance यानी की r plus a पी पॉइंट तक की और वोई distance अगर मैं यहां से ना पूंगा minus q से तो यह distance a है और यह distance r है तो यह total distance क्या हो जाएगी r minus के है यह distances का भी ध्यान रखना हमारे लिए बड़ा जरूरी होता है बटा r plus है और क्या आगई r minus है तो यह distances जो है बिटा हो मैंने mark कर ली और अब electric field लिखने की कोसिश की तो मैंने क्या लिखा e due to plus q जल्दी बोलो उसकी value क्या हो गई क्या है क्या है बच्छों उसकी value क्या है बच्छों क्या है बच्छों ऑपोजट है इसी कारण से यहां पर क्या हुआ बच्छों जब e net लिखी गई तो हमने इनको घटा आया e due to plus q और e due to minus q जब मैंने लिखा magnitude wise अब देखा तो e plus q minus of e minus q जो है वो लिखा गया और फाइनली क्या लिखा गया बटा देखो q upon r plus a का whole square minus q upon r minus a का whole square यह quantity लिखे गए ठीक है बटा यह quantity लिखे गए समझ रहे हो जब यह quantity लिखी और solve किया तो फिर से यही सब चीजने solve करके यहां पर बता रखी है तो आप लोग कोई चिंता नहीं करेंगे हम लोग जो अब पर बिटा electric field की calculation कर रहे हैं को एक एक पॉइंट के ऊपर कर रहे हैं फॉर पॉइंट ऑन दा एक्सेस ओफ दाइपोल समझ गए तो डाइपोल की एक्सेस वाला पॉइंट है जिसके बारे में हम लोगों ने चर्चा की है इसको बिटा जो हम लोग सॉल्व करते हैं आगे जा जाता है और वेरी वेरी रिटर देन एक क्या अजम्शन लिया जाता है और वेरी वेरी रिटर देने क्योंकि जब इसको सॉल्व करते हैं अपन लोग तो यह हमारे पास आता है आर स्क्वेर माइनस से स्क्वेर का होल स्क्वेर और ऊपर में क्या जाएगा विटा फोर के क्य QA तो हम लोग क्या लिख सकते हैं जल्दी बोलो यह मेरे पास में आ जाएगा इनेट इस इक्वल टू 4K QA divided by R square minus A square का whole square आ जाएगा और इसमें assumption क्या लग जाएगा R is very very greater than A वाला जैसे यह assumption लगे ना तो A square वाली जो टाम है वो आपकी उड़ जाएगी ठीक है यह वाली टाम आप लोगों की खतम हो जाएगी यह टाम खतम होता ही आपके आस R की power 4 बचेगा नहीं चाएगा ठीक है क्या बच जाएगा बटा R की power 4 आप लोगों के पास में बच जाएगा यहाँ पर एक R और आएगा वो यहाँ पर खाया हुआ है ठीक है 4KQAR अगर लिखूं डंग से यहाँ पर एक R और आता है ठीक है तो R स्क्वेर की power जब हम लोग देखते हैं तो R की power 4 बन जाता है तो यह क्या हो गया 4KQR divided by R की power 4 एक R से एक R गया तो 3 बन गया विटा तो यह क्या लिखा हुआ है 4KQ यह भी लिखा हुआ था यहाँ पर A upon R का Q अब 4KQ के अंदर विटा अगर मैं डाइपोल मोमेंट की की term भी बनाना जाओं पी पी की value क्या थी विटा टू क्यू ए राइट यह तरम यहां पर बना ले तो कैसे लिख लेगा इसको 2 इंटू 2 क्यू ए तू के इंटू 2 क्यू ए ऐसे लिख ले इसको चलेगा और यह divided by क्या कर ले बटा आर क्यू तो तो क्या देखेगा कि यह ठीक है ध्यान दीजिए यह electric field due to a dipole आपके अपास में आ गई है on an axial point पर जब आप लोगों ने इसकी direction देखी तो आप लोगों को दुबारा समझा आया है अब देख direction यहां पर ध्यान देखे ठीक है आप इसकी direction के ऊपर ध्यान दीजिए जब आप इसकी direction देखोगी ने ब जादा होगी मतलब की जो electric field की net direction आईगी इनेट जो आएगी वह आप लोगों की इस वाली direction में मतलब उसी direction में आएगी जिस direction में आप लोगों का dipole moment है ठीक है तो आपकी जो net electric field आती है it is always in the direction of dipole moment यह point यहां पर आप लोगों से पूछा जाता है और आप लोगों को पता ह होना चाहिए तो मैं यहां पर लिख देता हूं कि इनेट कि इस ओल्वेज कि इन दड़ direction of dipole moment जैसा कि हम लोग यहां पर देख सकते हैं ठीक है बटा हाँ दिख गया ना दिर्वा अपन लोगों ने जो point माना है वो किदर को माना है देख इस वाले case के अंदर हम लोग जब point को देखते हैं तो इस तरफ माना है क्यों के इस तरफ माना है ठीक है तो टोटल फील्डेट पी जो इन लोगों ने निकाली है वो इन लोगों ने प्लस क्यूं की जादा होगी बैटा माइनस क्यूं की जो है वो कम होगी तो हमारे पास जो answer आया finally वो कैसा आ गया positive आ गया यानि की फील्ड की direction के अंदर ही आ गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है इधर भी point था तो भी dipole moment की direction इधर थी और जो net field आ इधर ही आ गया तो कोई दि प्लेक्शन में इसी डायरेक्शन में आप लोगों की फील्ड आती है यह वाली बात ध्यान रखिएगा आप इसी तरह से जब हम लोग इसके अंदर require equatorial plane के ऊपर किसके ऊपर equatorial plane के ऊपर हम लोग electric और यहां पर क्या था विटा आप लोगों का माइनस क्यू और यहां पर हम लोगों ने कोई अ Sugetra का ठीक है धिके यह वाली डिस्टेंス हम लोग जानते ही है यहां लेके चलते हैं टूइंट Wirp अब अगर तू ध्यान से देखेगा यह प्लस क्यू यह और देखने क्यू वाले एक्स स्क्वेर प्लस एसे विटा यह वाली डिस्टेंस भी एंडर रूट एक्स स्क्वेर प्लस एस्वेर जो हम लोग साफ साफ देख पा रहे हैं ठीक है इसमें बिटा जो आपके वर्टिकल जबकि आपके जो वर्टिकल कॉंपोनेंट्स हैं उनके साथ में क्या हो गया वो कैंसल आउट हो गए तो हमें कोई दिक्कत नहीं है अब जब मैंने इनेट की वैल्यू लिखी तो हम लोग आराम से लिख सकते हैं बच्चों किसी भी एक अंगल को थीटा मान लो और थीटा मान तो मैंने इस वाले अंगल को मान लिया थीटा तो यह अंगल भी थीटा हो जाएगा ना वो मेरे पास में कित्ती है विटा के क्यू और रूट ओफ एक्स स्क्वेर अपॉन एश्क्वेर अब इस ट्राइंगल में अगर तेरे से कोई कॉस्ट थीटा लिख वाएगा तो तो कॉस्ट थीटा की वैल्यू कित्ती हो जाएगी भाई अब बिटा जब हम लोग इसके अंदर वैल्यू जालते हैं कॉस्ट थीटा की वैल्यू भी यहाँ पर पुट करते हैं और इसको सॉल्व करने के लिए जाता है तो हमारे पास जो अंसर है वो सीधे सीधे निकल के आ 자ता है हमें कोई दिक्तत नहीं आती यह हमारे पास में जो रेजल्ट है विटा यह हम लोगे रिजल्ट यह उसको लिख सकते हैं और तो रिजल्ट है वो क्या आजाता है 2q मतलब पी तो हमारे जो आंसर है वो आ जाता है के पी अपॉन आर क्यूब विदा माइनस साइन यह हम लोगों का आंसर कहां चला गए हाँ इदर तो जब सॉल्व करता है तो इनेट जो हमारे पास में आता है किता आजाता है के पी अपॉन आर क्यूब माइनस के साइन का जो बिटा यहां पर सिग्निफिकेंस है वो यह है कि हमारे डाइपोल मुमेंट की डाइरेक्शन देखो किदर है डाइपोल मुमेंट की डाइरेक्शन बच्चों यह वाली डाइरेक्शन है जबकि जो इलेक्रिक लोगो तो यहां से ना मान के बटा यहां से सीथे मान के कर दिया हो तो उन चीजों की आप लोग चिंता मत करना डेरिवेशन है आप लोग कैसे भी कर सकते हैं कोई उसके अंदर चिंता वाली बात नहीं है ठीक है है ना यहीं पर थीटा माना है तो कोई दिक्कत ही नहीं है अपने कॉस्ट थीटा की वेल्यू तो लिखनी अब तुम्हें आनी चाहिए तो में कॉस्ट थीटा लिखनी नहीं आती तो आपन तो कुछ नहीं कर सकते हैं ना भाईं कॉस्ट थीटा वीटा तो लिखना आना ही चाहिए तो E की वैल्यू के क्यों अपन आर स्क्वेर मतलब इसका पूरा का पूरा स्क्वेर को बताई दिया जब इनको आपस में मुल् प्रपोर्शनल टू आर क्यूब नजर आती है यहां पर भी पिछले फॉर्मूले में देख यहां पर भी क्या नजर आई थी यहां भी तुम्हें इन्वर्सली प्रपोर्शनल टू आर क्यूब ही नजर आई आर क्यूब की तरह जाती है यह बात ज्यान रखिएगा मैगनिटूड डिरेक्शन ऑफ दिपेंड नॉट पोजीशन वेक्टर उसके उपर भी विटर डिपेंडेंसी होती है ठीक है डाइपोल का जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है वो मैंने अभी आपको बताया था पानी का कि इसमां दो मॉलिक्यूल के बारे में बताया गया है एक तो होते हैं आपके पोलर realizar दी डूसरे क्या हो जाते हैं आपके नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स छीक है spelled मिप पर्मनेंट इलेक्ट्रिकल वोमेंट होता है ठीक है तो पोलर होते हैं जिनके पास में एक परमनेंट अदाय पॉलरक के लगाएं भी हमारे पास में क्या होता है परमानेंट डायपोल मोमेंट कुछ चीज़ों के पास में मौजूद होता है उनी को हमने क्या बोल रखा भी यह वाली बात ध्यान रखेंगे प्रेटा अब जो डाइपुल एक्सक्रणल फीड की बात है इसको अपने लोग next lecture के अंदर करेंगे जिससे की एक dipole तक की जो कहानी है वो हम लोगों ने cover कर ली हमारे इस time saver के अंदर आगे जो है वो आपको इसके आगे की कहानी बता दी जाएगी जिसमें हम लोग शुरुआत करेंगे uniform external field के साथ में dipole के अंदर जो सारी कि अवों कि साथ बाल च Nav में जो साल स कक de जो में बता दो आझ हमने जो आएगी जर मात षถुग अचुरुन मात आच सीन कर औूस का लो